नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, ये वीडियो सभी pension भोगियों, family pension भोगियों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, इसलिए आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को भी फ्री में सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। पास में जो बेल आइकन आएगा तो उसको भी ऑल पे सेट कर लीजिए, तभी मेरी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आएगी और आप मेरी सभी वीडियो को वॉच कर पाओगे। तो जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि जैसे कि आपको पता ही होगा कि 29 मई 2022 को मोदी सरकार के 8 साल बीत चुके हैं। दोस्तों, मोदी सरकार के 8 साल बीतने के उपलक्ष्य में यहाँ पे pension और pension भोगी कल्याण विभाग की तरफ से pension भोगियों, family pension भोगियों के हित में क्या-क्या कदम उठाए गए हैं, क्या-क्या बड़े फैसले सरकार की तरफ से लिए गए हैं, उसको लेकर यहाँ पे pension और pension भोगी कल्याण विभाग की तरफ से एक बुकलेट जारी की गई है, जो कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि भारत सरकार के अचीवमेंट को लेकर pension भोगियों, family pension भोगियों के लिए क्या-क्या काम किए गए हैं, उसको लेकर यहाँ पे पुस्तिका पुस्तिका प्रकाशित की गई है। दोस्तों, इस बुक में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे कंटेंट दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे pension भोगियों के लिए क्या-क्या सुविधाएं, क्या-क्या बेनिफिट दिए गए हैं, पूरी जानकारी दी गई है। तो दोस्तों, एक एक करके चलिए देख लेते हैं कि 2014 से लेकर 2022 के बीच pension भोगियों और family pension भोगियों के लिए किस प्रकार से एक एक करके बेनिफिट दिए गए हैं, चलिए देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे पहला देख सकते हो कि pension रूल जो है उसकी बुक रिलीज की गई थी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दो कि जैसे कि आपको पता ही होगा कि 1972 pension रूल के हिसाब से pension भोगियों, family pension भोगियों को अभी तक pension दी जाती थी। दोस्तों 1972 से लेकर अब तक यानी कि 50 साल हो, हो चुके हैं, लेकिन जो नियम थे वो पुराने ही थे। तो ऐसे में दोस्तों जो पुराने नियम है उसमें संशोधन करने की ज़रूरत थी। दोस्तों जो भी नियम में संशोधन किया गया है, बदलाव किया गया है, तो दोस्तों 50 साल पुराने नियम को बदलकर अब जो नए नियम बनाए गए हैं तो उस पूरे नियम जो है इस पुस्तिका में प्रकाशित की गई है। दोस्तों pension नियम 2021 ये नया बुक जो है रिलीज किया गया और ये नया नियम बनाया गया है। दोस्तों अब आगे से जो pension आपको मिल रही है या मिलेगी तो pension नियम 2021 के हिसाब से मिलेगी, इस पुस्तिका के हिसाब से मिलेगी। दोस्तों जो भी इस पुस्तिका में प्रकाशित की गई है, क्या रूल्स रेगुलेशन है, उसका मैं पूरा आपको Hindi वर्जन में बताता हूँ, इस चैनल पे ही बताता हूँ। तो अगर आपको और डिटेल में जानकारी चाहिए pension नियम 2021 के बारे में तो दोस्तों आप कमेंट में यस टाइप कीजिए, तो मैं आपके लिए pension नियम 2021 में क्या-क्या रूल नियम है वो पूरी जानकारी आपके आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगा। वहीं दोस्तों दूसरा पॉइंट देख लेते हैं कि 2014 से लेकर 2022 के बीच डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट एक क्रांतिकारी बदलाव यहाँ पे सरकार की तरफ से किया गया था। जी हाँ दोस्तों, पहले क्या होता था, जो pension भोगी होते थे उनकी पहचान करने के लिए बैंकों में जाना पड़ता था, बैंकों में धक्का मुक्की करनी पड़ती थी, इस तरह की कई प्रॉब्लम pension भोगियों को सहने पड़ते थे। लेकिन दोस्तों अब डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट मोदी सरकार की एक क्रांतिकारी बदलाव यहाँ पे देखने को मिल रहा है। pension भोगी डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट के द्वारा अपनी पहचान करा सकते हैं, यानी कि घर पे बैठे ही अपनी पहचान करा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही होगा कि pension पाने के लिए आपको अपनी पहचान बतानी पड़ती है कि आप जीवित हैं। तो दोस्तों उसी को लेकर आप डिजिटल तरीके से यानी कि घर पे बैठे ही अपनी पहचान करवा सकते हैं, बैंकों में आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक क्रांतिकारी बदलाव यहाँ पे मोदी सरकार की तरफ से किया गया है। वहीं दोस्तों अगला बड़ा बदलाव किया गया है आपके फेस रिकग्निशन को लेकर। जी हाँ दोस्तों, डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट के साथ ही साथ फेस रिकग्निशन प्रणाली भी मोदी सरकार की ही then है। जी हाँ दोस्तों, अब pension भोगी घर पे बैठे ही उनकी पहचान की जाएगी फेस रिकग्निशन के माध्यम से। केवल आपके पास मोबाइल होना चाहिए और मोबाइल की सहायता से आपका पहचान कर लिया जाएगा और आपकी जो pension है हर महीने की सुचारू रूप से मिलती रहेगी। एक क्रांतिकारी बदलाव मोदी सरकार की ही then है। वहीं भी दोस्तों अगला बड़ा परिवर्तन, बड़ा बदलाव किया गया है कॉल सेंटर को लेकर। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारी pension भोगियों की शिकायत होती है कि उनको pension समय से नहीं मिलती है, उनको pension नहीं मिल पाती है, family pension नहीं मिल पाती है, जो भी उनकी pension से रिलेटेड शिकायत होती है तो वे इस कॉल सेंटर पे कॉल कर सकते हैं और अपनी समस्याओं का समाधान वहाँ से पा सकते हैं। दोस्तों pension और pension भोगी कल्याण विभाग की तरफ से एक क्रांतिकारी बदलाव यहाँ पे किया गया है pension भोगियों के लिए कि उनको एक कॉल सेंटर नंबर प्रोवाइड किया गया है और इसकी सहायता से pension भोगी अपनी सारी डिटेल दे के मदद वहाँ से ले सकते हैं। वहीं दोस्तों अगला क्रांतिकारी बदलाव यहाँ पे किया गया है pension अदालत को लेकर। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले जो pension अदालत लगती थी उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम होती थी, उन pension भोगियों की समस्याओं का समाधान नहीं हो पाता था। लेकिन दोस्तों अब जो एक क्रांतिकारी बदलाव यहाँ पे सरकार की तरफ से किया गया है तो इसमें तो इसमें आप pension अदालत में डायरेक्टली भाग ले सकते हैं और अपनी समस्याओं का समाधान यहाँ पे पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे केंद्र सरकार की तरफ से हिदायत दी गई है कि pension भोगियों के लिए, pension भोगियों की समस्याओं को सुनने के लिए pension अदालत का आयोजन हर विभाग को करना है। तो दोस्तों pension अदालत को लेकर भी क्रांतिकारी बदलाव यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वहीं पे दोस्तों अगला बड़ा बदलाव किया गया है आपके भविष्य पोर्टल को लेकर। जी हाँ दोस्तों, जो जितने भी केंद्र सरकार के pension भोगी हैं, कर्मचारी हैं, जब वे रिटायर होंगे तो भविष्य पोर्टल के माध्यम से ही उनकी pension का लेखा जोखा तैयार किया जाएगा और उनको सारे डिटेल वे भविष्य पोर्टल में अपना देख सकते हैं। इसी के साथ साथ जो उनका ई पी पी ओ जारी किया जाएगा तो वे भविष्य पोर्टल के माध्यम से ही जारी किया जाएगा और भविष्य पोर्टल के माध्यम से ही उनका पी पी ओ डिजी लॉकर में सेफ रहेगा। जी दोस्तों, उनका ई पी पी ओ जब जारी किया जाएगा तो डिजी लॉकर में डायरेक्टली चला जाएगा, जिससे कि उसके फटने खोने का डर नहीं होगा। तो इस प्रकार से उनका ई पी पी ओ यानी कि pension पेमेंट ऑर्डर हमेशा के लिए सेफ और सुरक्षित रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे भविष्य पोर्टल ला के यहाँ पे केंद्र सरकार ने क्रांतिकारी बदलाव यहाँ पे pension भोगियों के लिए किया है कि उनका जो भी डिटेल है वो भविष्य पोर्टल में सेफ रहेगा। ई पी पी ओ से लेके सभी डॉक्यूमेंट उनके सेफ रहेंगे।
उसी प्रकार दोस्तों अगला क्रांतिकारी बदलाव किया गया है pension पुस्तिका को लेकर। जी हाँ दोस्तों, हर बार pension भोगियों की समस्याओं का समाधान करते हुए pension भोगी सभी जानकारियों से अवगत रहे, इसके लिए pension और pension भोगी कल्याण विभाग की तरफ से उनके लिए हैंडबुक जारी किया जाता है, जो कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं। retirement benefit आप एक क्लिक पे ही जान सकते हैं कि आप रिटायर होंगे तो आपको क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे। इसके साथ ही साथ family pension को लेकर हैंडबुक भी जारी किया गया है। रिटायरमेंट जो central government के कर्मचारी रिटायर होंगे तो उनके लिए भी पुस्तिका जारी की गई है कि क्या-क्या उनको बेनिफिट मिलेगा। इस प्रकार से सभी सर्कुलर भी यहाँ पे जारी किए गए हैं, सर्कुलर का भी यहाँ पे हैंडबुक जारी किया गया है। तो इस प्रकार से pension भोगियों को किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी, समस्याएं नहीं होगी। उसी प्रकार दोस्तों अगला जो बड़ा बदलाव किया गया है स्कोवा मीटिंग को लेकर, pension भोगी की जितने भी संगठन हैं वे सभी मिलकर स्कोवा मीटिंग में भाग लेते हैं और उनकी जो समस्याएं हैं स्कोवा मीटिंग में डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो कि pension और pension भोगी कल्याण विभाग में राज्य मंत्री हैं, उनकी तरफ से मैटर्स को सुना जाता है और उनकी समस्याओं का समाधान, pension भोगियों की समस्याओं का समाधान किया जाता है। तो स्कोवा मीटिंग हर साल आयोजित किया जाता है और समस्याओं का समाधान pension भोगियों की संगठनों के माध्यम से सुना जाता है। दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे अपने स्क्रीन पे देख सकते हो कि pension और pension भोगी कल्याण विभाग मोदी सरकार के आठ साल बीत जाने के बाद इस प्रकार का एक पुस्तिका जारी, जारी करती है, ई बुक जारी करती है, जो कि pension भोगियों की सारी डिटेल एक सिस्टम में ही दिखाई आपको देती है, ई बुक में आपको दिखाई देती है। दोस्तों अगर ये आपको ई बुक चाहिए तो कमेंट में यस टाइप कीजिए, मैं आपको ये ई बुक प्रोवाइड कर दूंगा, आप इत्मीनान से आप पढ़ सकते हैं इसको। दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन ज़रूर बढ़ाइए।